ले चलते हैं आपको राजस्थान विधान सभा में इस वक्त नेता प्रतिपक्ष गुलापचन का तारिया क्या कुछ कह रहे हैं? करके इनका पोस्ट माटम करें तब आपको इस समझ में आ जाया कि यह बीमारी कहां से चली है? यह बीमारी इन व्योसाईयों के थ्रू चली है मैं और आप पेपर आउट करेंगे पेपर लगा पांथ लाग दे दूगा आट लाग दे दूगा मैं क्या दो करोड़ पांच लाता है उसके बाद बड़े-बड़े पोस्टर बहा लगाता है मेरा हंडेट परसेंट सेलेक्शन यह है बीमारी की जड़ अगर मार करना चाहते हैं तो यहां करो तब तो जा करके इसको कोई रोक सकोगे बाकी से केवल मन को संतुष्ट करने का काम करो तो यह राजस्तान क कि उस गरीब बच्चे के साथ न्याय नहीं होगा जो बड़ी मुश्खिल जो पढ़ता है अपने गर में बुड़े माब आपको भूके मार कर भड़ता है और उसके बाद परिक्षा के लिए जाता है रोतवा घर लोटता है क्या दुख नहीं होता है हम लोगा के मन में कोई रहम नहीं है कि आखिर उस बच्चे का क्या होगा जो अपनी बड़ी पीड़ा के साथ पढ़ रहा है इन सारे पैसे वालों लोगों के पास में आपने सारी सरकारी नोक्रियों को बेज दिया मैं बहुत कड़वासत बोल रहा हूं आज जो पिछले आठ साल में नोक्री में लगे ना उन सब का भी पोश्ट मार्ण कराओ आपको लगेगा आदा फटी मामना निकलेगा कोई है नहीं कोई सोचने वाला है इस पर कि आखिर उसके दर्द को कौन जानेगा एन जिस प्रकार से हमने परिक्षा के माध्यम से इन पैसे वाले लोगों को उतार करके सारे के स उन गरीबों की आसा के उपर पानी फेर दिया रात और दिन पढ़ता है पूग का प्यासा पढ़ता है घर बेच करके पढ़ता है खेच बेच करके पढ़ता है लेकिन जब उसका सेलेक्शन नहीं होता तो जेहर खा के मरता है कोई स्पीडा को समझने के लिए तैयार नहीं ह और हम इस कानून को लाकर के दुनिया को बताना चाहरे हैं कि हमने इतना बड़ा कानून कर दिया इस कानून से कुछ भी नहीं होगा मैं आज आपको कह रहा हूँ यह जो आपने नए प्रावधान जोड़े हैं मैं सोचता हूँ कि मुझे कुछ बोलने की इच्छा नहीं मुझे बहुत दुख है इस बात का क्या होगा यह किस तरह की ग्यांग पाल नहीं होने मैं उस दिन भी पूछा था कि मैंने कही यह शिक्षा संकुल पे है जिन लोगों को ड्यूटी पे लगाया इसको लगाने वाला दोशी कौन है जिसके कारण से पेपर जो है ना काट करके निकाल लिया यह तो ठीक है भाग यह हमारा अच्छा था कि सवाई मादोपुर की घटना खुट गई और S.O.G. को उसमें हाथ में लगकर के कुछ केस लग गया अगर वो केस नहीं लगता तो आज आपके सारी नोगरी पर इन सब बड़े-बड़े दलालों के स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे होते और मेरा गरीब का बच्चा अपने घर लोटके जाता क्या दुरभा किया है और इस कारण से केवल इसके लिए खुश मत हो जाओ कि हमने कानून बहुत सक्त बना दिया इतले अपरादी रुख जाएगा नए सिस्टम को बदलना होगा यह परिक्षा का सिस्टम चेंज करना होगा मैं सोचना हूँ कि क्या हम इतने अकल बंद बैठे हैं क्या इस वथ ब्यवश्टा को चेंज नहीं कर सकते हैं क्या एक ही पेपर हार राजस्थान में बीस लाख बच्चों को दिया जाए क्या इसका कोई ऋल्टरनेट नहीं हो सकता इसका alternate सोचना चाहिए कि हम परिक्षा को टूड़े टुगड़ों में कैसे कर सकते हैं जिले के अनुशार पेपर ने एक नहीं हम पचीश पेपर बना सकते हैं कौन से सेंटर पर कौन सा पेपर जाएगा कुछ तेह नहीं करेगा कौन सा जाएगा और हम जो इच्छा होगी वो सेंटर पेपर भेजेंगे और ये जितने भी प्राइवेट स्कॉलेजों में आपने सेंटर बना रखें इनको बंद करो इनको तुरंत बंद करिये एक ओर्डर से जितने भी सरकारी विद्याले है और सरकारी नोकर ही एक्जामिनर बनेगा और एक्जामिशन करेगा तब तो आप इसको बचा पाओगे ताकि आप और मैं कितने भी कानूनां बदल कर दे आपका वो जाज़ करेगा आपका वो अधिगारी आएगा आपने कहा भी शेशन जच्च के नीचे इंडियुक्ती नहीं होगी इसके अलग से कोट होगा बहुत अच्छी बात है प्रोविजन जो आपने डाले हैं वो स्वागत योगए स्वागत करता हूँ पर इन प्रोविजन को लागू तो आप और मैं करूंगा कुन करेगा जब हमी ठीक नहीं हैं तो इन प्रोविजन क्या रोएंगे अंदर बैठे बैठे हैं जब तक हमारा दिल और दिमाग शीग नहीं होगा न इस बिमारी का इलाज नहीं होगा हमने शिक्षा के मंदिर को ब्रश्टाचार की भटी में जला कर खाक कर दिया दुर्बाग गहमारा जहां से कोई आशा की किरन दिखती थी उस गरीब को कि चलो मैं अपनी मैंनस से आगे बढ़ जाओंगा लेकिन अब वो निराश्टा में आ गया है उसको लगा कि आप कोई रास्ता नहीं है और इस कारण से मैं सूचता हूँ कि आप जिस भावना से लाया मैं आपकी भावना की इत्युत करता हूँ लेकिन केवल आपकी भावना इन वैमानों को नहीं रोक सकेगी इसको रोकने के लिए हमको सिस्टम को बदल करके और तुरंद उस पर ध्यान करना चाहिए कानून 302 का बना हुआ है क्या मर्डर रुग गए आप भी जान रहे रोज के रोज पोक्सो कोट में आजीवन कारावा सुरा क्या विविचार रुग गया अपरादी को दंड मिल सकता है अपराद बंद नहीं हो सकता है अपराद बंद करने के लिए जो सिस्टम होते हैं उस सिस्टम में चलो एक मात इस देश में ब्रफ्टाचार की भट्टी में देश जल रहा था केवल और केवल एक तरह से प्रत्यक व्यक्ति का खाता खुलवा कर देश के प्रदान मंती में सारा का सारा बेनिफिट उसका सीधा खाते में डाला बैमानों को चोट लगी नहीं लगी उस तरफ अपना दिमाग पचाओ उस तरफ अपना दिमाग लगाओ किस बिमारी का इलाज कहा है और कैसे हो इस बारे में चिंता करने की कोशिश करो मैं जिनको, मैं कई बार इदर सीकर और इदर गया तो मैं सोचता हूं कोचिंग संस्तान की बिल्डिंग देगे ना तो टोपी गिर जा नीचे से क्या चीज़े यार बगवान ने क्या लक्ष्मी वहीं बरसा ही है और जो बाकी संसा है उसका कारण ही है कि हमने अपनी दुकान को इतने कमजोर कर दी है कि जहां बच्चे अच्छी तर से शिक्षा लेकर के हम जैसे गरीब पढ़कर के यहां आगए अब वो रास्ते नहीं है और इस कारण से मेरी बहुत बीदर में प्रार्थना है इस बिमारी का इलाज चाहिए बच्चे को कानून से नहीं होगा कानून के लागा होगा और उसमें आपका रहे धन्यवाद थैंक्यू